हाय गाइस, इस प्रोग्राम में हम लोग सीखेंगे दो नंबर्स को ऐड करना और उसका टोटल निकालना। दो नंबर्स हम यूज़र से इनपुट लेंगे और उसको ऐड करेंगे, सम करेंगे और उसका आउटपुट में शो करेंगे। यानी कि एक कैलकुलेशन हो रहा है जिसमें दो नंबर्स को ऐड किया जा रहा है। ठीक है, क्वेश्चन आपका होगा कॉलेज में के स्कूल के बुक्स में जहाँ भी आप पढ़ते हो वहाँ की दो नंबर को जोड़ना है। ठीक है, addition of two numbers. Okay, तो चलिए कोड्स समझ समझ लेते हैं। पहले कोड्स का लॉजिक क्या है। हम लोगों ने इंट ए बी सम तीन वेरिएबल्स लिया है इंटीजर डाटा टाइप का। प्रिंट एफ के थ्रू मैंने यूज़र के स्क्रीन पर प्रिंट करवाया इंटर वैल्यू ऑफ ए, तो वहाँ कोई यूज़र कोई वैल्यू पुट इंटर करेगा ए के लिए जो कि स्टोर होगा ए में। फिर उसी तरह बी में कोई वैल्यू इंटर किया जाएगा जो कि स्टोर होगा बी में, बी वेरिएबल में। देन हम लोग सम करेंगे ए प्लस बी, यानी कि दोनों जो भी वैल्यू इंटर हुआ होगा दोनों का हम लोग सम करेंगे और प्रिंट एफ फंक्शन के थ्रू उसको प्रिंट करेंगे जो कि यूज़र के स्क्रीन पर दिखेगा। तो चलिए इसका हम लोग आउटपुट देखते हैं। रन करता हूँ मैं प्रोग्राम को। यहाँ A enter value of A equal मैं थ्री पुट कर रहा हूँ, then four और इक्वल हमें मिलेगा, एडिशन मिलेगा हमें सेवन टोटल। ओके गुड। एक चीज़ अक्सर क्या गल, गलत गलती करते हैं स्टूडेंट्स कि इस सम को बहुत लोग यहाँ लिखते हैं। ठीक है, इससे क्या होता है देखिए, थ्री फोर, ये रिजल्ट जो आपका सही नहीं आएगा। ठीक है, ये ये जो रिजल्ट आ रहा है ये एक्चुअली एक गार्बेज वैल्यू है, क्योंकि आपने यहाँ पहले ही इसको ऐड कर दिया। C program one one line by line program को रन करता है, यानी कि पहले इस कोड को रन करेगा, फिर इस कोड को, फिर इस कोड को, फिर इस कोड को। ऐसा नहीं कि आपने इंट ए बी सम यहाँ इन वेरिएबल अपना डिक्लेयर किया, फिर आप यहाँ ये यहाँ से जंप करके यहाँ चला आएगा, फिर ये स्टोर करेगा, फिर यहाँ से जंप करके यहाँ चला जाएगा। उस तरह से ये प्रोग्राम नहीं करता।
ये लाइन बाय लाइन प्रोग्राम करता है, execution line by line execution करता है कोड का, ठीक है। तो इस बात का हमेशा ध्यान रखना है कि आपने अभी तक यहाँ ए और बी का वैल्यू कुछ भी स्टोर नहीं किया है, इसलिए इसका आप चलो, इसलिए इसका हम लोग अभी सम नहीं कर सकते। अगर यहाँ हम इसका सम करें तो ये क्या होगा, ए और बी का एक गार्बेज वैल्यू ले लेगा और इसको सम करके हमें बताएगा, ठीक है। इसीलिए हमें सम को रखना है यहाँ, ताकि हमारा सही, हमारा सही आउटपुट आ सके। ओके, यहाँ क्या होगा, यहाँ हम हमारा ए का वैल्यू भी स्टोर हो जाएगा, बी का वैल्यू भी स्टोर हो जाएगा। उसके बाद हम लोग इसका एडिशन करेंगे तो हमें सही आउटपुट मिलेगा। ओके, तो इस तरह से होता है दो नंबरों का एडिशन। इसी दो नंबर एडिशन में हम लोग सब्ट्रैक्शन कर सकते हैं, यहाँ नेगेटिव का साइन लिखकर मल्टीप्लिकेशन कर सकते हैं स्टार या स्ट्रिक का साइन देकर, डिवीज़न निकाल सकते हैं ऑब्लिक का साइन देकर। ओके, इसी तरह मॉडल्स निकाल सकते हैं हम लोग परसेंटेज का साइन देकर। तो ये सारी चीज़ें एक्चुअली हम लोग पहले भी पढ़ चुके हैं अर्थमेट अर्थमेटिक ऑपरेशन में, ठीक है। फिर भी हम लोगों ने यहाँ पढ़ा और फिलहाल हम लोग इसको एडिशन रहने देते हैं क्योंकि हम लोग अब एडिशन पढ़ रहे थे। तो एडिशन इस तरह से निकाला जाता है। आगे कुछ और भी हम लोग प्रोग्राम्स देखेंगे। ओके, साथ में कुछ असाइनमेंट्स भी मैं आप लोगों को दूंगा जो आप लोगों को बनाना है और बनाकर उसको कमेंट्स में पेस्ट करना है कोड को। Okay, thanks for watching this video.